हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। आज मैं आपको Eid special kurti cutting सिखाऊंगी। फ्रेंड, ये सिंपल और इजी कटिंग है फ्रेंड। तो बेल स्लीव के साथ एप्पल कट कुर्ती बनाई हूँ सलवार के साथ। तो सलवार की वीडियो मैं अपलोड कर दी हूँ, वहाँ से आप देख सकते हो। अब कुर्ती की कटिंग इसमें step by step समझाऊंगी, बिल्कुल इजी तरीके से। ये प्योर कॉटन का कुर्ती है, आप समर हिसाब से आप बना सकते हो। अगर आप थ्री पीस मार्केट से कुर्ती का पीस ले आते हो तो आप अपने पसंद से बना सकते हो, इसमें कोई भी डिज़ाइन दे सकते हो फ्रेंड। यहाँ इस कुर्ती के अंदर अढ़ाई मीटर फैब्रिक दिया हुआ है और नेक पे ये बॉर्डर वाली लाइन दी हुई है और बैक साइड में बिल्कुल प्लेन है। तो फ्रंट साइड में सिर्फ ये आपको जरी टाइप का काम मिलेगा। तो फ्रेंड, ये नेक पे मैं ऐसा ही रखूँगी, तो ओपन करके मैं इस तरह से फैला लेती हूँ और सेंटर को इस तरह से पकड़ना है। यहाँ से आपको उल्टा में आपको निशान लगाना है। जब भी कटिंग करें पहले फ्रेंड उल्टा रखें। उल्टा रखने के बाद यहाँ पे आप प्रेस लगाना और उसके बाद में आप इस तरह से नाप ले लेना। तो फ्रेंड, यहाँ पे मेरा मेजरमेंट के हिसाब से मैं कटिंग कर रही हूँ। फ्रेंड, आप अपना हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। तो छः शोल्डर ली हूँ और छः आर्म होल ली हूँ। तो फ्रेंड, दोनों छः छः इसलिए ली हूँ कि ज़्यादा मुझे टाइट पसंद नहीं है, थोड़ा लूज बना रही हूँ इसलिए फ्रेंड। तो आर्म होल के बाद चेस्ट का फोर भाग आता है दस, यानी चालीस का फोर भाग दस में निशान लगा रही हूँ। तो इस तरह से आपको निशान लगा लेना है और यहाँ से निशान लगाने के बाद थोड़ा सा गुलाई देना है, यानी कॉर्नर से एक इंच से कम। उसके बाद में शोल्डर से नीचे पंद्रह इंच पर निशान दूंगी कमर के लिए, एक निशान दूंगी हिप के लिए। तो कमर का फोर भाग आ रहा है आठ, यानी बत्तीस, बत्तीस का फोर भाग आठ लगा रही हूँ। और यहाँ पे हिप का दस लगा रही हूँ, यानी चालीस का हिप है तो मेरा फोर भाग आ रहा है दस। उसके बाद में चेस्ट, कमर और हिप को तीनों को इस तरह से फीता रख के आपको मिला लेना है। मिलाने के बाद आगे से डेढ़ से दो इंच आपको मार्जिन लेना है लूजिंग के लिए। तो ये एक्स्ट्रा फैब्रिक आपको ज़रूर लगा लेना है, नहीं तो आपका कपड़ा कम पड़ जाएगा। तो फिर अंदर की तरफ में आपको डेढ़ से दो इंच लगा लेना है। उसके बाद में आपको लंबाई लेना है। तो लंबाई के लिए आप पहले भी निशान लगा सकते हो चाहे अभी। तो मुझे यहाँ अड़तीस इंच के रेडी करना है तो दो प्लस करके मैं ले रही हूँ। तो आपका कुर्ती का साइज़ जो भी बने उसमें आप दो से डेढ़ प्लस कर लेना, उसके बाद निशान लगा लेना फ्रेंड। तो मैं यहाँ पे नीचे डेढ़ इंच फोल्ड करने के लिए और ऊपर में हाफ इंच यानी डेढ़ इंच दो इंच मैं ले ली हूँ। और चौड़ाई इस तरह से लेने के बाद मैं सीधा निशान लगा दी हूँ। अब इस निशान में हल्की सी गोलाई दूंगी, यहाँ पे कॉर्नर से डेढ़ से दो इंच लगाऊंगी क्योंकि मुझे एप्पल कट कुर्ती बनाना है फ्रेंड। तो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग चल रही है एप्पल कट कुर्ती के लिए। तो friend, Eid special apple cut kurti मैं आपको समझा रही हूँ। तो आपको अगर इस तरह के कुर्ती अगर नहीं बनाना है एप्पल कट में, नॉर्मल बनाना है, तो आप सीधा स्ट्रेट कट करना, कॉर्नर से गोलाई मत देना। तो फ्रेंड, यहाँ पे सेम मेथड से आप सिंपल कुर्ती कट कर सकते हो फ्रेंड। तो ये सिंपल कुर्ती कट कर ली हूँ और बैक पल्ला के लिए अब हम कटिंग करने के लिए इस फैब्रिक को पहले इस तरह से फोल्ड करेंगे। जितनी हमें घेर की ज़रूरत है बिल्कुल उतना ही फोल्ड करेंगे। बाकी आगे से जो कपड़ा देख रहे हैं वो बचेगा तो हम आराम से स्लीव बनाएंगे, बेल स्लीव। तो यहाँ पे फ्रंट पल्ला इसके ऊपर मैं बिछा के एकदम बिल्कुल फैला के आराम से आपको रख लेना है, कहीं से कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ बंद पल्ला से बराबर रखते हुए आपको अच्छी तरह यहाँ पे बिछा के देख लेना है एक बार, उसके बाद में आपको कट करना है। तो फ्रेंड ये आपको कुर्ती कटिंग और स्टिचिंग अगर पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक share कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा। इस तरह से वीडियो मैं हमेशा डालती रहती हूँ, अपलोड करती रहती हूँ। तो आपको ये वीडियो अगर थोड़ा भी पसंद आए तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड अपने फैमिली फ्रेंड में। तो फ्रेंड अब हम नेक की कटिंग करेंगे। तो साढ़े छः पे मैं यहाँ पे निशान लगा रही हूँ क्योंकि छः रेडी करना है तो हाफ इंच लगा के बढ़ा के कटिंग कर रही हूँ और चौड़ाई यहाँ अढ़ाई इंच है। उसके बाद में इस तरह से कॉर्नर की तरफ से फीता लेके भी शेप दे रही हूँ फ्रेंड, क्योंकि ये बॉर्डर वाली नेक है इसलिए भी शेप ज़्यादा अच्छी लगेगी कुर्ती में। तो ये भी शेप कट करने के बाद ये फैब्रिक को फेंकूंगी नहीं, बाद में मैं आपको बताऊंगी। अब बैक पल्ला के लिए अढ़ाई इंच और डीप के लिए साढ़े तीन इंच लेकर इस तरह से हम राउंड शेप पहले दे देंगे। उसके बाद में इसको नेक को कटिंग कर लेंगे। तो ये नेक की कटिंग मैं कर ली हूँ। अब ये बैक पल्ला और ये फ्रंट पल्ला दोनों को मैं लिख दी हूँ। फ्रेंड यहाँ पे कुर्ती की कटिंग हो चुकी है। अब हम बेल स्लीव कटिंग करेंगे। बेल स्लीव कटिंग करने के लिए कम से कम दस इंच का चौड़ाई होना चाहिए। तो फ्रेंड यहाँ पे देख लीजिए, मैं यहाँ पे टोटल रेडी करूँगी सोलह इंच का। तो दो प्लस करके मैं यहाँ पे ले ली हूँ टोटल अठारह इंच का और यहाँ से सीधा कट करके ये फैब्रिक को फोर फोल्ड में बिछा ली हूँ। तो यहाँ पे बिछाने के बाद टोटल चौड़ाई मैं ले रही हूँ इसके साथ में, आप चाहो तो थोड़ा बढ़ा के भी ले सकते हो। अब यहाँ से एक इंच डाउन रखना है आपको मोहरी की तरफ। उसके बाद में आर्म होल में तीन इंच का डाउन करके यहाँ से मैं कट करूँगी। तो जैसे नॉर्मल स्लीव कट के लिए हम बनाते हैं आर्म होल, बिल्कुल वैसे ही हम आर्म होल में लेंगे यहाँ पे तीन इंच। उसके बाद में और स्लीव को यहाँ से डाउन करके यहाँ से थोड़ा सा अंदर की तरफ दबाव देते हुए कट करना है। तो ये बन गया बेल स्लीव। तो बेल स्लीव आपको इस तरह से कटिंग कर लेना है फ्रेंड। और जब सिलाई होगी तो कुछ इस तरह से दबा के सिलाई होगी फ्रेंड। तो इसके बाद अब हम नेक की कटिंग करेंगे। तो ये नेक जो है डबल इस तरह से फोल्ड करना है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को पाँच इंच के चौड़ाई पे आपको फोल्ड करके यहाँ से बराबर रख लेना है। बराबर रख के आगे से डेढ़ इंच आपको रख के यहाँ से कट कर लेना है फ्रेंड। ये डेढ़ इंच की चौड़ाई पट्टी मैं कट कर ली हूँ। अब किनारी से हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड लगा दूंगी, लगाकर यहाँ पे स्टिच कर लूँगी। अब ये रेडी है कुर्ती पे नेक तैयार करने के लिए। तो कुर्ती को इस तरह से खोल लीजिए, खोल के पूरा फैला लीजिए। इसके ऊपर ये वाली नेक को सीधा रखना है और दोनों को किनारे एक समान मिलाते हुए सिलाई लगा लेना है। उसके बाद छोटे-छोटे कट इसके अंदर ज़रूर लगाना है, जिससे पलटने में आसानी हो और फिनिशिंग के साथ दिखे। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए नेक मैं यहाँ पे पलट के यहाँ पे प्रेस लगा ली हूँ और यहाँ पे हेम भी कर ली हूँ फ्रेंड। आप चाहो तो सिलाई भी लगा सकते हैं। इसके ऊपर में बैक पल्ला रखते हुए यहाँ पे शोल्डर मिलाते हुए हम यहाँ से सिलाई लगा के यहाँ से बंद कर देंगे और गले की तरफ हाफ इंच बढ़ा के इस तरह से रखेंगे बैक पल्ला को। तो दोनों साइड से देखिए हाफ हाफ इंच में बैक पल्ला की नेक की हम छोड़ दिए हैं यहाँ पे नेक बनाने के लिए। तो यहाँ से देखिए ये सिलाई कुछ इस तरह से आपको दिखेगी। उसके बाद में ये वाला फैब्रिक जो है बाहर की तरफ है, तो चलिए इस पे हम नेक तैयार करते हैं। तो यहाँ पे नेक तैयार करने के लिए तिरछी पट्टी कटिंग कर लेंगे, यानी उड़े पट्टी को कट करेंगे। उड़े पट्टी को डबल लेंगे, डबल लेने के बाद में इस फैब्रिक को यहाँ से गोलाई, यहाँ से नेक को रेडी करने के लिए बिल्कुल आसान तरीका है। डबल यहाँ से सिलाई लगा के अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिए मैं सिलाई लगा के फोल्ड कर दी हूँ, नेक तैयार हो चुकी है। इस तरह से आपको नेक तैयार करने के बाद में यहाँ पे बाजू ज्वाइन करना है आर्म होल में। तो आर्म होल में कैसे बाजू ज्वाइन करेंगे देखिए फ्रेंड, दो बाजू है तो यहाँ से एक बाजू को हम हटा देते हैं और यहाँ से इस तरह से पहले बिछा के देख लेंगे। तो ये राइट साइड में जो आ रहा है यहाँ पे आर्म होल में थोड़ा सा हम और कट करेंगे। तो यहाँ पे हाफ इंच इसलिए कट करेंगे कि हम यहाँ पे जब ज्वाइन करें तो झोल ना आए। तो इस तरह से सीधे में सीधे रखना है सेंटर मिला के, और यहाँ से लेकर यहाँ तक गोलाई में सिलाई लगाकर इस तरह से स्लीव को ज्वाइन करेंगे। तो फ्रेंड दोनों साइड के बाजू की आर्म होल जो सामने की तरफ होती है उसमें ज़रूर इस तरह से थोड़ा सा कट कर लीजिए। उसके बाद में आर्म होल की इस तरह से गोलाई में जॉइंट करके यहाँ से दोनों स्लीव को लगा लेना है। अब स्लीव लगाने के बाद एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रखना है। उसके बाद में यहाँ से देखिए इसमें एक फोल्ड लगाना है, यानी इस तरह से पतली फोल्ड लगा के एक सिलाई लगा लेंगे। मैं यहाँ पे एक सिलाई लगाने के बाद अब यहाँ से फिटिंग लगाते हुए आपको हिप के पास आना है और हिप के पास आके वापस जाना है। उसके बाद दूसरे साइड भी सेम बाजू के मोड़ी में एक सिलाई लगाकर यहाँ से डबल इस तरह से पकड़ना है और नीचे तक सिलाई लगा लेना है। तो दोनों साइड के जो फिटिंग का निशान है बिल्कुल फिटिंग पे निशान लगाने के बाद में अब घेरे की चाक में एक सिलाई लगा के आपको यहाँ से रेडी करना है। तो फ्रेंड ये एप्पल कट कुर्ती है इसलिए मैं एक सिलाई लगाई हूँ, यानी पतला फोल्ड लगा के सिलाई लगाई हूँ। अगर नॉर्मल सिलाई है तो आप डबल डबल सिलाई दोनों जगह लगा सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए बेल्ट स्लीव बनाई हूँ, इसलिए इसमें एक सिलाई लगाई हूँ और यहाँ पे भी शेप नेक इस तरह से बनाई हूँ। फ्रेंड कैसा लगा ये कुर्ती? तो फ्रेंड ये सिंपल कुर्ती और इजी कटिंग मैं आपको मेथड समझाई हूँ। ये सलवार की कटिंग मेरे चैनल पे अपलोड मैं कर दी हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। अढ़ाई मीटर में सलवार की कटिंग कितनी घेरदार बनी है फ्रेंड। तो कहीं से भी आपको अगर कुछ डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ देखिए पहनने के बाद कितनी कंफर्टेबल और ईद स्पेशल कुर्ती बनाई हूँ सलवार के साथ, एप्पल कट कुर्ती और बेल स्लीव के साथ। तो फ्रेंड उम्मीद करती हूँ आपको ये कटिंग बहुत पसंद आया होगा। अगर आप इस तरह से कुर्ती रेडी करना चाहते हैं तो मेरा वीडियो को पूरी देखिएगा और बीच में बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा और मेरा वीडियो एंजॉय कीजिए फ्रेंड। तो मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक ले आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड फैमिली में share ज़रूर कीजिएगा। इस तरह का वीडियो मैं हमेशा डालती रहती हूँ। तो उम्मीद है आज का वीडियो आपको ज़रूर कुछ सीखे होंगे नए। तो फ्रेंड ये कॉटन का पीस मार्केट में सात से आठ सौ में तक आ जाता है फ्रेंड, तो आप कहीं से भी परचेस कर सकते हैं। अगर इस तरह के वीडियो पसंद आता।